नमस्कार, आज हम पढ़ते हैं शेक्सपियर की sonnet number 18। Shall I compare thee, क्या मैं तुम्हारी तुलना करूँगा, टू अ समर डे, एक गर्मी के दिन से। मैंने आपको पहले भी कई बार बताया है कि यूरोप में जो गर्मियों के दिन होते हैं वो बहुत खूबसूरत माने जाते हैं। हमारे यूपी बिहार की तरह वहाँ पसीना नहीं टपकता, हमारे यहाँ तो गर्मियाँ बड़ी भयानक होती हैं और हम तो मतलब राम राम भजते हैं कि कैसे भी ये गर्मियाँ कट जाएं, खासकर मई जून के महीने कैसे भी कट जाएं भाई। लेकिन यूरोप में क्योंकि बहुत ठंडा मौसम होता है तो वहाँ गर्मी बहुत खूबसूरत होती है। तो ये रेफरेंस आपको लिटरेचर में बहुत बार मिलेगा, सैकड़ों बार तो आपको शेक्सपियर में ही पढ़ने को मिलेगा कि समर कितना खूबसूरत होता है। तो शैल I compare दी, वो कह रहा है शेक्सपियर अपने दोस्त से कि तुम जो इतने खूबसूरत हो, क्या मैं तुम्हारी तुलना करूं एक गर्मी के दिन से? Shall I compare thee, compare तुलना करूं, दी मीन्स तुम्हारी, टू अ समर्स डे, एक गर्मी के दिन से। Thou art means you are, तुम हो, मोर लवली मीन्स ज़्यादा खूबसूरत, एंड मोर टेम्परेट, मोर ज़्यादा, टेम्परेट मीन्स गर्मी से भरे हुए, गर्माहट से भरे हुए। देखिए वहाँ गर्मी तो खूबसूरत होती ही है, लेकिन साहित्य में जो गर्मी होती है, गर्माहट होती है, वो भावनाओं का प्रतीक होती है। जैसे हम कहते हैं ना, उसने हमारा बड़ा गर्मजोशी से स्वागत किया, तो गर्मजोशी से स्वागत करना मतलब भावनाओं से भरकर स्वागत करना। तो जो संबंधों में गर्माहट होती है, जो भावनाओं में गर्माहट होती है, जो व्यवहार में गर्माहट होती है, वो प्यार का प्रतीक होती है, वो अच्छी भावनाओं का सिंबल होती है। वो सिंबलाइज करते हैं, गर्मजोशी जो सिंबलाइज करती है वो हमारे प्यार को, हमारी अच्छी भावनाओं को सिंबलाइज करती है। तो तुम जो कि मोर लवली, ज़्यादा खूबसूरत हो, एंड मोर टेम्परेट, और ज़्यादा गर्माहट से भरे हुए हो। किससे? गर्मी के दिनों से ज़्यादा। रफ विंड्स, रफ माने जो तेज हवाएं, धूल भरी, आंधी से भरी हुई। गर्मी में आपने देखा होगा कि बड़ी धूल भरी आंधियां चलती हैं, बहुत तेज हवाएं चलती हैं। तो रफ विंड्स यानी गर्म हवाएं, और आप कह सकते हैं कि जो स्मूथ नहीं है, जो कोमल नहीं है, वो रफ होती हैं। तो बड़ी आप बेरहम कह सकते हैं, बेरहम हवाएं डू शेक, हिलाकर रख देती हैं। द डार्लिंग मीन्स प्यारी, लवली, खूबसूरत, बर्ड्स कलियों को, ऑफ मे, मई के महीने की। तो मई के महीने में जो खूबसूरत कलियां आती हैं पेड़ों पर, उनको हिलाकर रख देती हैं रफ विंड्स, यानी जो बेरहम हवाएं हैं।
एंड समर्स लीज और गर्मी का लीज होता है एक अवधि जिसके लिए राइट्स मिलते हैं, एक पट्टा होता है, लीज माने पट्टा होता है, पट्टे पर आपको कोई चीज़ दी जाती है एक निश्चित अवधि के लिए, एक डॉक्यूमेंट होता है, लीगल डॉक्यूमेंट। तो समर्स लीज मीन्स गर्मी की अवधि। Hath all too short a date, hath means रखती है, ऑल टू शॉर्ट बहुत छोटा सा, अ डेट यानी समय। तो गर्मियाँ वहाँ बहुत छोटी सी होती हैं। हमारे यहाँ तो गर्मी मार्च से ही शुरू हो जाती है, होली बीती और गर्मियाँ शुरू, और फिर वो दीपावली तक चलती हैं और दीपावली पर जाके कहीं सर्दी शुरू होती है। लेकिन यूरोप में ऐसा नहीं है। यूरोप में गर्मी का मौसम बड़ा छोटा सा और बड़ा खूबसूरत होता है। तो all too short a date, तो इतनी ज़्यादा छोटी अवधि होती है गर्मी के मौसम की। समटाइम कभी कभी, टू हॉट इतना ज़्यादा गर्म, द आई मीन्स आँख, ऑफ हेवन स्वर्ग की। तो स्वर्ग की आँख कौन है? सूरज, सन। तो कभी कभी इतना ज़्यादा गर्म होकर सूरज शाइन्स, चमकता है। तो गर्मी में कभी कभी तेज़ धूप होती है जो आँखों को चुभती है, तो कभी कभी सूरज बहुत ज़्यादा गर्म होकर चमकता है। एंड ऑफन और अक्सर, is his gold complexion, gold means उसका सुनहरा, कॉम्प्लेक्शन रंग, डिम्ड धुंधला हो जाता है। तो गर्मियों में ही आपने देखा होगा कि अचानक से शाम के समय, दोपहर के समय बादल छा जाते हैं और जो सूरज है उसको ढक लेते हैं। तो उसका जो गोल्डन कॉम्प्लेक्स है, जो उसका सुनहरा रंग है, वो डिम धुंधला पड़ जाता है। एंड एवरी फेयर, एंड और एवरी प्रत्येक, फेयर मतलब कि खूबसूरत चीज़, ब्यूटीफुल एंटिटी, कोई भी ब्यूटीफुल चीज़ इस दुनिया की खूबसूरत चीज़, फ्रॉम फेयर यानी खूबसूरती से, हर खूबसूरत चीज़ अपनी खूबसूरती से समटाइम कभी कभी डिक्लाइन दूर हो जाती है, उसका पतन हो जाता है, उसकी खूबसूरती नष्ट हो जाती है। बाय चांस और नेचर, बाय चांस यानी चांस होता है एक्सीडेंट, संयोगवश, तो बाय चांस यानी संयोगवश ऐसा हो जाता है अक्सर कि बहुत सारी खूबसूरत चीज़ें हैं जिनकी खूबसूरती नष्ट हो जाती है। अक्सर ह्यूमन बींग्स की खूबसूरती समय के साथ नष्ट हो जाती है। जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है खूबसूरती हमारी कम होती जाती है, डिक्लाइन होती जाती है। तो every fair from fair some time declines by chance यानी संयोग से, और नेचर्स चेंजिंग कोर्स या फिर नेचर्स माने प्रकृति का, चेंजिंग बदलता हुआ, कोर्स मीन्स रास्ता, अनट्रिम्ड, ट्रिम माने काटना छाटना या रोकना, तो अनट्रिम्ड जिसको के रोका नहीं जा सकता।
बट लेकिन दाई तुम्हारा इटर्नल शाश्वत, इटर्नल मीन्स एवरलास्टिंग, जो चीज़ हमेशा बनी रहती है वो इटर्नल होती है, अमर होती है, शाश्वत होती है। दाई इटर्नल समर, लेकिन तुम्हारा शाश्वत समर, गर्मी का मौसम, तुम्हारी जो इमॉर्टल खूबसूरती है, है ना, हमेशा बनी रहने वाली खूबसूरती है, शैल not fade, वो कभी फेड नहीं होगी, वो कभी धुंधली नहीं पड़ेगी। नॉर लूज पोजेशन, नॉर ना ही, लूज खोएगी, पोजेशन मीन्स अधिकार, ऑफ that fair उस खूबसूरती का, दाव ओएस, दाव मीन्स तुम, ओएस जो रखते हो, यानी जो खूबसूरती तुम रखते हो उसका अधिकार कभी नहीं खोएगी। नॉर शैल डेथ, नॉर नहीं, शैल डेथ माने मृत्यु, ब्रैग, ब्रैग माने शेखी मारना, बोस्ट, तो जो मृत्यु है, मौत है, वो कभी शेखी नहीं मार पाएगी इस बात की, किस बात की? दाव कि तुम वॉन्डरेस्ट घूमते हो, इन his shade उसकी परछाई में, यानी मृत्यु कभी भी ये नहीं कह पाएगी कि तुम उसकी परछाई में घूमते हो। हर व्यक्ति ऐसा है जो मृत्यु की परछाई में घूमता है, हर चीज़ ऐसी है जिसको मृत्यु अपने आगोश में ले लेती है, लेकिन मृत्यु कभी इस बात की शेखी नहीं मार पाएगी कि तुम मेरे दोस्त, तुम उसकी परछाई में रहते हो, घूमते हो। क्यों? व्हेन जब in eternal lines, eternal means हमेशा रहने वाली, अभी ऊपर आया था ये शब्द, फिर से आया। इटर्नल लाइंस मीन्स पंक्तियां, तो ये जो लाइंस आप देख रहे हैं, है ना, ये जो सोनेट है, ये जो कविता है, इसकी लाइंस, इसकी अमर पंक्तियां, इस कविता की, इस सोनेट की अमर पंक्तियां, टू टाइम समय के साथ, दाव ग्रोएस्ट, यानी दाव मीन्स तुमको, ग्रोएस्ट बनाए रखेंगी, यानी जब तक समय रहेगा तब तक ये पंक्तियां रहेंगी और तुम उसके साथ बने रहोगे, है ना। ये देखिए शेक्सपियर ने ये सोनेट लिखी सिक्सटीन सेंचुरी में और आज आप पढ़ रहे हैं इसको ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में। तो सिक्सटीन सेंचुरी से आज ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी तक शेक्सपियर का दोस्त इन पंक्तियों में जिंदा है, आप उसको पढ़ रहे हैं। तो when in eternal lines to time thou growest, जब इन अमर पंक्तियों में समय के साथ दाउ ग्रोएस्ट तुम बने रहोगे।
सो लॉन्ग एज मीन्स जब तक के मैन मनुष्य कैन ब्रीद सांस ले सकते हैं और आईज कैन सी या फिर आँखें देख सकती हैं। सो लॉन्ग तब तक लिव्स रहेगा दिस ये and this gives life to thee ये रहेगा मतलब मेरी कविता रहेगी एंड this gives life यहाँ दिस एक जगह, यहाँ पर दस भी हो सकता है टी एच यू एस हो सकता है, यहाँ प्रिंटिंग मिस्टेक हो। एंड दस और इस प्रकार गिव्स लाइफ जीवन देगा टू दी तुमको। तो मेरी ये कविता तब तक जीवित रहेगी। यानी एक बात तो उसने कही कि हमेशा अमर रहेगी और तुम भी हमेशा अमर रहोगे, लेकिन एक कंडीशन तो है कि जब तक मनुष्य सांस लेंगे, यानी एक ये कंडीशन तो भाई है कि अमर कोई चीज़ तब तक है जब तक कि मनुष्य देख सकता है, बाकी मनुष्य ख़त्म तो इन चीज़ों की अमरता भी ख़त्म, पोइट्री की अमरता भी ख़त्म। तो जब तक कि मनुष्य सांस ले सकते हैं और मनुष्य की आँखें देख सकती हैं तब तक, सो लॉन्ग तब तक लिव्स दिस, ये कविता जीवित रहेगी, ये सोनेट जीवित रहेगी, and thus gives life to thee, और इस प्रकार ये तुमको जीवन देती रहेगी, तुमको मरने नहीं देगी। तो देखिए ये जो सोनेट है, जैसा कि पहले भी मैं आपको शेक्सपियरियन सोनेट पढ़ा चुकी हूँ, शेक्सपियरियन सोनेट का जो स्ट्रक्चर होता है उसमें तीन क्वाट्रेन होते हैं और लास्ट में कपलेट होता है। वही स्ट्रक्चर है यहाँ पर भी। डे में आपस में राइम करते हैं, टेम्परेट डेट ये आपस में राइम करते हैं, तो ए बी ए बी, फिर शाइन्स और डिक्लाइंस ये राइम करते हैं, डिम्ड और ट्रिम्ड अनट्रिम्ड ये भी राइम करते हैं, तो सी डी सी डी, फिर फेड और शेड ई एफ और fade shade O S growest, तो ई एफ ई एफ और ये सी डी, ये हो गया जी जी। तो यही है राइम स्कीम। तो आपने देखा कि कितनी खूबसूरती से उसने एक कंट्रास्ट क्रिएट किया कि समर जो इतना खूबसूरत है उसकी भी खूबसूरती में कुछ कमियाँ उसने गिनाई आपको कि रफ़ विंड्स होती हैं और जो कलियाँ हैं उनको परेशान कर देती हैं रफ़ विंड्स, या फिर समर का जो सीज़न है बहुत छोटा होता है, या फिर जो सूरज है कभी-कभी इतना तेज़ चमकता है कि वो आँखों में चुभता है, या फिर उसकी खूबसूरती को बादलों के द्वारा ढक लिया जाता है। और वो ये भी बताता है कि हर खूबसूरत चीज़ जो है इस दुनिया की उसकी खूबसूरती कभी ना कभी कम हो जाती है, जबकि उसके दोस्त की खूबसूरती कभी कम नहीं होगी क्योंकि वो उसकी कविताओं में अमर रहेगा। तो एक कंट्रास्ट क्रिएट किया गया है शेक्सपियर के द्वारा। पहले भी आपने जो सोनेट्स पढ़ी हैं उनमें इस तरीके का कंट्रास्ट शेक्सपियर क्रिएट करता है और वो हमेशा दावा करता है कि जो उसने लिखा है वो अमर रहेगा और उसकी कविताओं के माध्यम से उसका दोस्त, उसका प्यार अमर रहेगा। और ये बात सच भी साबित हुई है कि देखिए हम आज भी पढ़ रहे हैं और जब तक इंसानियत रहेगी तब तक शेक्सपियर का जो लिखा गया लिटरेचर है, चाहे उसके ड्रामास हों या उसकी पोइम्स हों, वो हमेशा पढ़ी जाएँगी और वो हमेशा अमर रहेंगी। तो आ, ये वीडियो हम यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।